Hey everyone, it's Prince here. I hope आप लोग अच्छे होंगे, मज़े में होंगे, स्वस्थ होंगे, डीएससी के प्रिपरेशन कर रहे होंगे। एंड बहुत सारे लोग मेरे से जुड़े हुए हैं यार और काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिला लोगों को। मैंने काफ़ी सारे प्लेलिस्ट कवर की यार, hashing, tree, graph, heap, link list, काफ़ी लोगों को फ़ायदा हुआ। अब जो सबसे ज़्यादा डिमांडिंग चलता है लोगों का कि भैया Dynamic Programming पढ़ाओ, ठीक है। देखो Dynamic Programming से पढ़ा देने से नहीं होगा। Dynamic Programming क्योंकि कोई data structure नहीं है, वो एक तरीका है सोचने का कि हम लोग किसी प्रोग्राम को सोचते कैसे हैं और उसका रूट कॉन्सेप्ट क्या है, Recursion. बहुत लोगों को डर है Recursion से। इनफैक्ट मैं अपने कॉलेज टाइम पे मुझे तो डर बैठ गया था कि यार Recursion का टॉपिक ना आ जाए, ठीक है। मुझे इतना डर लगता था अपने टाइम पर Recursion के लिए। तो अब मैंने डिसाइड किया कि चलो अब पूरे इस डर को ख़त्म करते हैं, Recursion का प्लेलिस्ट बनाते हैं, DP का प्लेलिस्ट बनाते हैं। अब इसमें सीक्वेंस कैसे चलना है ये समझो भैया। अब हम स्टार्ट करने वाले Recursion, जो कि सबसे ज़्यादा अवेटेड टॉपिक रहा है आप लोगों के लिए कि भैया बता दो, भैया Recursion पढ़ा दो, भैया DP पढ़ा दो, भैया कुछ तो स्टार्ट करो। देखो अब मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। इस लेक्चर में अपन सीखेंगे कि अपन करने क्या वाले हैं और कल से पूरा का पूरा लेक्चर स्टार्ट होगा। ये लेक्चर मिस मत करना, because कैसे पढ़ना है ये पता होना भी इंपॉर्टेंट है। क्या पढ़ना है वो तो अपन पढ़ लेंगे, कैसे पढ़ना है चीज़ों को वो भी पढ़ना इंपॉर्टेंट, ठीक है। हर बार की तरह मैं कहूँगा कि जब भी मेरी किसी भी वीडियोज़ को देखता हो, पेन पेपर लेके बैठो, ड्राई रन करो, मैं जो बोलता हूँ वो करते चलो, because आपको सीखना है। अब मैं गारंटी दे रहा हूँ आपको सिखा दूंगा। क्यों? Because मैंने और भी सारी चीज़ें आपको सिखाई है, आपको बताया है, आपको पढ़ाया है, आपके लॉजिकल चीज़ों को, एबिलिटी को चेंज किया है मैंने, ठीक है, कि कैसे आप डीएसए के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। इसी तरह से ये प्लेलिस्ट अगेन पूरा स्क्रैच, पूरा बिगिनिंग से स्टार्ट होगा। मैं डायरेक्ट DP करा सकता था, I was like कि नहीं, सिर्फ DP करा देने से लोगों का मन में DP का डर नहीं जाएगा। DP एक्चुअली स्टार्ट कहाँ से हुआ, कैसे हुआ, क्या उसका बेसिक कॉन्सेप्ट है, सब कुछ आना चाहिए। This is the last and सबसे एडवांस्ड कोर्स होने वाला है Recursion के ऊपर, मैं कह सकता हूँ, ठीक है। चलो इसमें क्या करेंगे अपन, कवर करेंगे Recursion को बेसिक से एडवांस को लेके। जिनको कुछ नहीं आता वो भी उनका भी welcome है, जिनको कुछ आता है उनका भी welcome है, लेकिन उनको साइलेंट रह के सीखना है कि मैं क्या सिखा रहा हूँ, ठीक है, और उनको अपना दिमाग भी लगाना है। बट ऑब्वियस है मैं इसमें एक मैजिकल फॉर्मूला देने वाला हूँ, ठीक है, कि जो हैंडल करेगा Recursion के थॉट प्रोसेस को। Recursion अगेन कोई data structure नहीं है, जैसे कि अपन वेक्टर की बात करें वेक्टर डिक्लेयर करते थे, हैशिंग की बात करें अनऑर्डर्ड मैप डिक्लेयर करते थे, ग्राफ की बात करें अपने को पता है कि डीएफएस बीएफएस क्या होता है। Recursion और DP में कोई रूल नहीं चलता, इसमें चलता है लॉजिकल और थिंकिंग कैपेबिलिटी कि आप क्वेश्चन को सोच कैसे पाते हो, ठीक है। चलो अब आते हैं अगेन वो जो मैं बता रहा हूँ data structure नहीं है, हम लोग का प्रोग्राम कैसे लिखना है, मेथड क्या है। सिंपली किसी भी प्रॉब्लम को हम लोग रिकर्सिव वे में भी कर सकते हैं और बिना रिकर्सिव वे में भी कर सकते हैं, but there is a demand of industry जहाँ पे आपको Recursion पता होना चाहिए, because Recursion एक बहुत ही ब्यूटीफुल कॉन्सेप्ट है जिसमें में आप प्रोग्राम को काफ़ी कम से कम लाइन में और काफ़ी एफिशिएंट वे में अपने थॉट्स को भी अलाइन कर सकते हो और उसको कोड भी लिख सकते हो। हो सकता है आपको बहुत सारी मेरी बातें समझ में नहीं आ रही होंगी कि भैया क्या बोल रहा है, लेकिन समझ में आ जाएगा। मैं हमेशा कहता हूँ ना, जब मैं बेसिक से स्टार्ट करता हूँ तब हड़बड़ाने लगते हो, भैया इतना आसान चल रहा है, ऐसा तो नहीं हमें सब कुछ समझ में आ जाएगा। जब टफ चलने लगता है तो फिर अब वो आप आगे की चीज़ें मिस कर जाते हो। बेसिक से चलो, धीरे धीरे चलो, पूरा कवर होगा, टाइम लगेगा लेकिन कवर करेंगे तो काफ़ी अच्छे से करेंगे।
Why to learn recursion? Recursion पढ़ना क्यों इंपॉर्टेंट है? बिकॉज किसी भी प्रॉब्लम को रिकर्सिवली सोचना हमें आना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। चलो अब एक बात करते हैं कि भैया जो जनरली स्टूडेंट्स रहते हैं ना, वरीड रहते हैं DP को लेके कि भैया DP क्या है, DP प्रोग्रामिंग हमें नहीं समझ में आता, Dynamic programming हमें ग्राफ ट्री तो आपने पढ़ा दिया, हमें समझ में आ गया, हैशिंग पढ़ा दिया समझ में आ गया, जब बात DP की आती है तो हमें डर लग जाता है कि भैया DP नहीं हो रहा हमसे। तो देखो बेसिक ऑफ DP जो है वो उसका जो बेसिक और जो कह रहा हूँ कोर कॉन्सेप्ट है वो Recursion ही है। अगर आपको किसी भी प्रॉब्लम को Recursion, उस किसी भी प्रॉब्लम स्टेटमेंट है, ठीक है, आइदर वो ग्राफ से होगा, आइदर वो एरे से होगा, हैशिंग से होगा, ट्री से होगा और या फिर Recursion से होगा। अगर आपने उसका रिकर्सिव सॉल्यूशन लिख दिया, इसका मतलब कि आपने उसका Recursion के थ्रू जो प्रोग्राम लिखा है उसमें आपने Recursion का यूज़ किया है, रिकर्सिव सॉल्यूशन लिखा है, that's what I am trying to say. तो समझो कि आपने 70% DP कर दिया, that's what I am trying to say. बहुत लोग 80% भी कहते हैं, मैं कह रहा हूँ मेरा ये बेसिक मानना है ना, अगर आपको DP पढ़ना है, DP आपको आना चाहिए तो आपको Recursion आना चाहिए। Recursion कंप्लीटली एक थॉट प्रोसेस है कि आप किसी प्रॉब्लम को Recursion के डायरेक्शन में सोच कैसे पाते हो। अगर आपने वो सोचना स्टार्ट कर दिया, अगर आपको उस प्रॉब्लम से सॉल्यूशन निकालना स्टार्ट कर दिया, भले वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सबमिट हो ना हो, that's another point of view, लेकिन उस प्रॉब्लम्स को तोड़ के समझ के अगर आपने उसका सॉल्यूशन निकाल दिया रिकर्सिव वे में, you are good to go, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नाउ अब बात करते हैं कैसे भैया ये चीज़ क्लियर कर रहा, समझा देता हूँ। देखो अगर लेट सपोज ये problem statement P one, P one एक प्रॉब्लम है, ठीक है, कोई भी हो सकता है, राम पानी निकालने गया, minimum sum, sum problem, coin problem, बहुत तरह का प्रॉब्लम है यार मार्केट में, सब स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, अपन सब कवर करेंगे अपन। लेकिन बेसिक अपना क्या रहेगा कि एक प्रॉब्लम को प्रॉब्लम की तरह से देखेंगे हम लोग, इसको ऐसे नहीं देखेंगे कि ये DP का क्वेश्चन है, ये ट्री का क्वेश्चन है, ये हैशिंग का क्वेश्चन है। This is not a proper way to create और generate a logical thinking ability. आप ऐसे जनरेट नहीं कर सकते। मैं कहता हूँ ना, हमेशा प्रॉब्लम को प्रैक्टिस करना स्टार्ट करो, डायरेक्ट आप मैदान में उतरो, आपको खुद चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। जैसे कि इसका P1 एक प्रॉब्लम स्टेटमेंट है एंड उसका सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन फाइंड आउट करने बोला, हमने सॉल्यूशन फाइंड आउट कर लिया और उसका हमने रिकर्सिव सॉल्यूशन फाइंड आउट किया। लेट्स सपोज सॉल्यूशन है S1, उसमें सिर्फ हमने Recursion यूज़ किया, दैट्स इट। Recursion क्या होता है? कुछ नहीं यार, एक मान लो हमने सॉल्यूशन लिखा और एक ये फंक्शन है, ठीक है, ये फंक्शन हमने कुछ डिफाइन किया, इसके अंदर भी एक फंक्शन कॉल हो रहा होगा, ये अपने आप को ही कॉल कर रहा होगा with some smaller values. Let suppose ये एन के लिए कॉल कर रहा होगा तो ये एन माइनस वन के लिए कॉल करेगा। मतलब कि एक फंक्शन जो हमने लिखा वो अपने आप को ही कॉल कर रहा है for some smaller inputs, that's it, that's the recursion. देखो मैं बता रहा हूँ ना, Recursion का डर हटा दो, Recursion कुछ नहीं है। आप बोलोगे भैया किसी प्रॉब्लम को बिना रिकर्सिव कर सकते हैं? हाँ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन क्या Recursion करना जरूरी है? हाँ जरूरी है। क्यों? बिकॉज ये आना चाहिए। क्यों आना चाहिए? बिकॉज इससे आपकी जो थिंकिंग एबिलिटी वो बढ़ेगी। अगर आप अपने आप को पुश नहीं करोगे आप सीख नहीं पाओगे, और पुश करने के लिए recursion is the best way. अब भैया का बात आया कि भैया बहुत सारे रिकर्सिव सॉल्यूशन सबमिट नहीं होता, क्यों नहीं होता है, क्या है होता है, हम लोग नहीं जानेंगे उतना डिटेल में। इसका अगर मैं आपको डेप्थ रीजन दूं तो हो सकता है कि एक ही फंक्शन मल्टीपल बार कॉल हो रहा है, मेमोरी का इशू है, स्पेस का इशू है, टाइम का इशू है, बहुत तरह का इशू है, लेट सपोज। लेकिन रिकर्सिव सॉल्यूशन है ये, अगर हमारे पास मेमोरी और स्पेस का कॉन्स्टेंट हटा दो तो ये रिकर्सिव सॉल्यूशन परफेक्ट है, वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन वो निकाल के दे देगा। अब हमने क्या किया कि रिकर्सिव सॉल्यूशन भी लिखा और कुछ साथ में स्पेस ऐड कर दिया कि जैसे कि मान लो फंक्शन ऑफ सिक्स कॉल हुआ, फिर से फंक्शन ऑफ सिक्स कॉल हुआ, फिर से फंक्शन ऑफ थ्री कॉल हुआ, फिर से फंक्शन ऑफ टू कॉल हुआ, ऐसे करके हमने बार बार कॉल किया। तो फंक्शन ऑफ सिक्स यहाँ पे दो बार कॉल हो रहा है। एक बात मैं बता के चल रहा हूँ, एक बात चलो मान के कि फंक्शन है वो सिक्स के लिए पैरामीटर के लिए कॉल हो रहा है, फिर से सिक्स के लिए कॉल हो रहा है, फिर थ्री के लिए कॉल हो रहा है, फिर टू के लिए कॉल हो रहा है, तो सिक्स के लिए दो बार कॉल हो रहा है। तो हमने क्या बोला, जब पहली बार कॉल हुआ तो उसमें सिक्स वाले जगह पे हमने कुछ ना कुछ स्टोर कर लिया, ऐसा समझो। I know आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, मैं समझ रिलेट कर पा रहा हूँ आपकी फीलिंग्स को, बट मैं आपको ये बताना चाह रहा कि रिकर्सिव सॉल्यूशन में हमने कुछ स्पेस ऐड कर दिया तो ये बन जाता है टॉप डाउन, और हमने Recursion ही पूरा का पूरा हटा दिया, सिर्फ स्पेस रखा, ठीक है, तो ये बन जाता है बॉटम अप। और ये इसको, इस दोनों सॉल्यूशन को हम लोग कहते हैं DP सॉल्यूशन। सिंगल सिर्फ Recursion रहा तो हम लोग कहते हैं रिकर्सिव सॉल्यूशन, दैट्स इट। और उससे ज़्यादा कुछ नहीं समझाना चाह रहा यार, आपको ये चीज़ें नहीं समझ में आ रहा होगा भैया क्या स्पेस बोल रहे हो, क्या Recursion बोल रहे हो, नहीं मैं समझ पा रहा आपकी भावनाओं को, बट, uh, मैं आप, आप मेरी बातों को इतना समझो कि रिकर्सिव सॉल्यूशन किसी भी प्रॉब्लम का लिखना बस यहीं तक का गेम है, उसके बाद कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं बचता है DP में, थोड़ा मोड़ा दिमाग बचता है अपन देख लेंगे, लेकिन सबसे मेन जो टारगेट है हमारा वो क्या है, रिकर्सिव वे में किसी प्रॉब्लम को सोचना। सॉरी, और अच्छे से रिफाइन करता हूँ, हमारा मेन टारगेट है किसी भी प्रॉब्लम स्टेटमेंट का जो सॉल्यूशन है उस सॉल्यूशन को रिकर्सिव वे में सोचना कि हम लोग रिकर्सिव सॉल्यूशन कैसे लिख सकते हैं। वो अपने आप में आर्ट है यार, और वो धीरे धीरे आएगा। चलो, अब आपने मेरी हैशिंग की प्लेलिस्ट देखी होगी, तो बहुत लोगों ने देखी है। अब मतलब मुझे लगता है कि मेरी ट्रेंडिंग प्लेलिस्ट चल रही है अभी तक के यूट्यूब में, ठीक है, अगर आप हैशिंग प्लेलिस्ट सर्च करते हो तो। तो हैशिंग प्लेलिस्ट जब मैंने ख़त्म किया था, और इनफैक्ट मैंने भी जब ख़त्म किया था, तो जब भी आप किसी प्रॉब्लम को फिर उसके बाद देखते होगे तो आपको कुछ ना कुछ लगता होगा यार इसमें तो अनऑर्डर्ड मैप लग सकता है, इसमें तो अनऑर्डर्ड सेट लग सकता है, यार इसमें तो अपन हैशिंग इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो कुल मिला के क्या मतलब है कि हम लोग जब हमने मैंने हैशिंग इस तरह से आपको पढ़ाया था कि आप उस डायरेक्शन में सोचना स्टार्ट कर दिए थे कि किसी प्रॉब्लम को हैशिंग के वे में कैसे सोच सकते हैं, किसी प्रॉब्लम को अनऑर्डर्ड मैप और अनऑर्डर्ड सेट कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। ये थॉट प्रोसेस मैंने जनरेट किया था। That's what I am trying to do here. मैं इस बार भी यही करूंगा, किसी प्रॉब्लम स्टेटमेंट को रिकर्सिवली कैसे सोचना है वो मैं सिखाऊंगा आपको, ठीक है, कि रिकर्सिव वे में किसी प्रॉब्लम को अपन सोच कैसे सकते हैं। बहुत अच्छी आर्ट है, धीरे धीरे मैं बता रहा हूँ ना, अगर आप साथ में जुड़े रहे आपको पक्का समझ में आ जाएगा, कोई नहीं रोकने वाला। रिकर्सिव सॉल्यूशन क्या होता है हिंट के तौर पे अगेन, जैसे कि एक मेन नाम का फंक्शन है, उसके अंदर एक रिकर्सिव रिकर्स नाम का फंक्शन बनाया और उससे उस वो क्या करेगा, सॉल्यूशन ला के दे रहा होगा। Let suppose solution is equal to ये होगा, इंट सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्यूशन इज इक्वल टू ये हो रहा होगा रिकर्स। और रिकर्स फंक्शन क्या कर रहा है, ये एक तरह का रिकर्सिव फंक्शन है, ये एक तरह का रिकर्सिव फंक्शन है। कैसे पता चला? बिकॉज ये फंक्शन अपने बॉडी के अंदर ही अपने आप को कॉल कर रहा है, ठीक है, with some different parameters. But obvious है, तभी कॉल करने का मतलब बनेगा। लेट सपोज यहाँ रिकर्स हमने सिक्स के लिए कॉल किया, यहाँ सिक्स के लिए किया तो यहाँ फाइव के लिए जाएगा। वॉट एवर द पैरामीटर, मैं बस बता रहा हूँ कि एक फंक्शन अगर अपने आप को अंदर कॉल करे तो उसको हम लोग रिकर्सिव फंक्शन कहते हैं। जब पहली बार ये फंक्शन कॉल हुआ वो फंक्शन कॉल है नॉर्मल, ठीक है, एंड दूसरी बार जब ये हुआ तो इसको रिकर्सिव कॉल कहेंगे। क्यों? बिकॉज ये फंक्शन अपने आप को ही कॉल कर रहा है। दैट्स इट। अब मैं एंड करता हूँ, आपके लिए ज़्यादा हो रहा होगा बिकॉज छोटे छोटे वीडियो रखेंगे और इसको सिंपली में ख़त्म करेंगे। मैं बता रहा हूँ समझ में आएगा, जुड़े रहना, थॉट प्रोसेस जो दे रहा हूँ उसमें स्टिक रहना। रिकर्सिव फंक्शन कुछ नहीं है, मैं इसको कैसे ट्रीट करता हूँ वो समझो। ये एक मैजिकल फंक्शन है, मैं इसको ऐसे ट्रीट करता हूँ कि ये एक मैजिकल फंक्शन है, दैट्स इट. मैजिकल फंक्शन क्या है भैया? मैजिकल फंक्शन क्या है मतलब कि अगर तुम इसको इनपुट दोगे तो ये आउटपुट देगा। तो भैया हर फंक्शन तो वही करता है, फंक्शन में पैरामीटर पास करते हैं, कुछ ना कुछ आउटपुट निकालता है। इसमें ऐसा क्या अलग है? इसमें ऐसा ये अलग है कि हम लोग एक पॉइंट के बाद मान के चलते हैं, जैसे कि हमने ये फंक्शन कंप्लीट करना होता है, ठीक है। जब हमने ये फंक्शन कंप्लीट कर दिया तो दूसरे और दूसरे मोमेंट में हम ये मान के चलते हैं कि ये फंक्शन हमें आउटपुट ला के देगा। मतलब हमने फंक्शन कंप्लीट भी नहीं किया और हम दूसरे पॉइंट पे ये मान भी चल रहे हैं कि ये फंक्शन हमें आउटपुट ला के देगा। मतलब इस तरह से सोचने का मैं तरीका बता रहा हूँ आपको कि मैं कैसे डील करता हूँ रिकर्सिव फंक्शन को, कि एक फंक्शन हमने कंप्लीट कर दिया, हमने एक फंक्शन लिखना स्टार्ट किया एंड हमने बोला कि ये फंक्शन को अगर तुम ये चीज़, ये पैरामीटर, ये इनपुट दोगे तो ये एज ए आउटपुट निकाल के देगा, हम ये मान के चलते हैं। और दूसरे मोमेंट पे या उसी मोमेंट पे हम उस फंक्शन को कंप्लीट भी कर रहे होते हैं। सब समझ में आ जाएगा यार, लोड एकदम मत लो, बस मैं जैसा जैसे कहता हूँ वैसे वैसे चलते चलो। एक छोटा सा बस हिंट दे रहा हूँ आपको कि रिकर्सिव फंक्शन क्या है। रिकर्सिव फंक्शन अगर लिखने का तरीका क्या है कि जब भी किसी भी आप रिकर्सिव फंक्शन को बनाते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि इनपुट क्या है और आउटपुट क्या है। मतलब कि वो फंक्शन का इनपुट पैरामीटर क्या है कि हम लोग उसको इनपुट क्या दे रहे हैं और जब इनपुट दे रहे हैं तो वो आउटपुट क्या दे रहा है, बस ये पता होना चाहिए। वेरी मतलब प्रॉब्लम टू प्रॉब्लम ये वेरी करेगा कि किसी प्रॉब्लम में हो सकता है कि नंबर ऑफ कॉइन्स दे रहे हैं, आउटपुट में उसका सम निकाल रहे हो। किसी हो सकता है कि हम लोग सिर्फ डेनोमिनेशन ऑफ कॉइन दे रहे हैं, आउटपुट में हम लोग उसका मैक्सिमम सम निकाल रहे हैं। Whatever it is, is totally depend on the problem statement, but what I am trying to say कि जब भी रिकर्सिव फंक्शन है, ठीक है, रिकर्सिव फंक्शन का मतलब क्या है, हमें पता होना चाहिए कि उसमें इनपुट क्या जा रहा है और आउटपुट क्या जा रहा है, पहला चीज। दूसरा चीज, हम लोग एक बेस कंडीशन हमेशा लिखेंगे, एक बेस कंडीशन या टर्मिनेशन कंडीशन का हो हम लोग हमेशा सोचेंगे, आगे समझ समझा दूंगा कि ये कहने का क्या मतलब है। और तीसरा चीज, जब भी आप फंक्शन कॉल करो, जैसे कि एफ यू एन एक तुम्हारे पास रिकर्सिव फंक्शन है, ठीक है, एक तुम्हारे पास रिकर्सिव फंक्शन है, तो जब भी आपने पहली बार फंक्शन कॉल किया, फंक्शन ऑफ कॉल माने एन के लिए किया, तो दूसरा जब वो रिकर्सिव कॉल होगा तो वो स्मॉलर इनपुट्स के लिए होना चाहिए, फिर ये कॉल करेगा तो ये स्मॉलर इनपुट्स के लिए होना चाहिए। अब क्या करो, जब भी रिकर्सिव जब भी वो फंक्शन अपने आप को ही कॉल करेगा तो कोशिश ऐसा लिखना है हमें कि वो अपने स्मॉलर इनपुट्स के लिए कॉल करे, ना कि लार्जर इनपुट्स के लिए कॉल करे। ये भी समझ में आ जाएगा। Recursion खत्म हो गया। अब मैं गारंटी दे रहा हूँ, मैं पूरे आगे आने वाले पूरे प्लेलिस्ट में बस मैं इन्हीं तीन चीज़ों की बात करूँगा। बेस कंडीशन, जो फंक्शन कॉल हो रहा है वो अपने स्मॉलर इनपुट्स, इनपुट्स पे कॉल करे।
और हमें इनपुट और आउटपुट पता होना चाहिए कि ये फंक्शन में इनपुट क्या जा रहा है और आउटपुट क्या निकल रहा है। That's it bro, मैं सच बता रहा हूँ, आपको डेफिनेटली समझ में आ जाएगा Recursion. Recursion इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, विश्वास मानो आप मेरा। एंड अगर आपको लगता है इंथुजियास्टिक फील कर रहे हो कि भैया Recursion सीखेंगे मज़ा आएगा, कमेंट करके बताओ। जितने लोग भी इंथुजियास्टिक फील कर रहे हो, जितने लोग वेट कर रहे थे इस चीज़ का, और प्लीज़ शेयर करो यार दोस्तों के साथ कि भैया Recursion स्टार्ट करने वाले, थोड़ा ढिंडोरा पीटो यार, मेरे लिए भी थोड़ा बेनिफिशियल होगा, मुझे भी मज़ा आता है। अपना जोश दिखाओ कमेंट सेक्शन में, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो अगर नहीं किया तो। Thanks a lot, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।